अरे आज तो बहन जी आप बहुत सुंदर लग रही हैं।
अरे ऐसा कुछ मत नहीं है सुंदर मंदर कैसी बातें करती है तू।
हमको कोई देख ले तो मर जाए, ये दुल्हन है। दुल्हन ऐसी दुल्हन डोल रही है, दुल्हन की मम्मी अच्छी लग रही है इससे तो।
अरे तो दुल्हन तो काम कर रही है और दुल्हन के मैया तैयार हो कार्ड बांटने जा रही है बुलावा देने जा रही है इसलिए नहा धो के तैयार है बिल्कुल एकदम।
अच्छा अच्छा अच्छा। क्या फ़ंक्शन है वैसे आपके आज?
आज सीधा हाथ है और मंगोड़ी पापड़ है खींच बनेगा।
और? तो सीधा हाथ में क्या लोगों के सीधे हाथ ले लेते?
सब ये बात सही है। सीधे हाथ में क्या है, नाज हाथ ब्याह हाथ और अपने सीधे हाथ बोलते हैं मैं सबका एक ही हाथ रख लूँगी।
अलग अलग
जो आधे मिनट है ना तो जब तक नहा तो ले तैयार हो जा।
अच्छा ठीक है। हो रही हूँ बस। राधे राधे, कैसे हैं आप सभी? आज घर पर आने वाली थी सवासिनी, यानी कि मेरी बुआ। जो ननद होती है, वो जब घर पर आती हैं, उसके बाद ही घर पर फ़ंक्शन स्टार्ट होते हैं। जैसे कि आज बुआ आने वाली थी तो मैंने सुबह सुबह पहले उठ के जूस बना लिया, बील का सोचा सबके लिए कुछ अच्छा सा बनाकर रख देती हूँ। तो बील का जूस बनाने के लिए जो बील का फल होता है ना, उसमें बीच में से चम्मच से पूरा गूदा निकाल के उसमें दूध, शक्कर डाल के इसे कम ब्लेंड करो। ज़्यादा ब्लेंड करने से क्या होता है ना कि ये कड़वा हो जाता है। इसके बाद मम्मी हमारी ले आई पड़ोस से खड़िया खड़िया भिगो दिया क्योंकि वो गेट पर कभी कुछ मारने बनते हैं, कुछ बनते हैं तो। इधर आ गई मेरी बुआ तो मम्मी ने पहले वो होता है ना जल का अर्घ देते हैं, उसके बाद बुआ घर में आती हैं। मेरा भाई लेने के लिए गया था बुआ को तो बुआ जी, फूफा जी और जो उनके बेटे थे वो तीनों लोग आ गए थे। अब बारी थी देहरी पुजाने की तो बुआ आ गई तो पूरे विधि विधान से देहरी पुजवाई गई। बुआ वहाँ से कुछ लड्डू, दूध और ये कपड़े में रख कर लाई थी, वो देहरी पर रखवाए गए। उसके बाद ये देखिए ऐसे चावल लगवा कर पूजा करवाई। मम्मी को ज़्यादा विधि विधान आते नहीं है तो मम्मी ने पड़ोस से जो एक भाभी जी हैं उनको बुलवा लिया था। इसके बाद चावल और दाल बने थे घर पर। बुआ को चावल खाने थे, लेकिन बुआ ने चावल का खड़ खड़ लिया खड़ लिया हुआ ऐसे कुछ बोलते हैं मतलब चावल खाएँगी नहीं वो तो उन्हें फिर बूरा और शक्कर से मुँह मीठा कराया गया उनका। इसके बाद सारी औरतें आ गई तो शुरू हुए फ़ंक्शन। आज था सीधा हाथ,मंगौड़ी, पापड़ और खींच बनता है हमारे यहाँ तो ये चार फ़ंक्शन थे। तो सबसे पहले दतरा मम्मी जो पड़ोस से लेकर आई थी, कल वाले व्लॉग में आपने देखा था, उसकी पूजा की गई। तो बु, मम्मी चार तिलारी बनती है हमारे यहाँ तो मम्मी ने एक तो बुआ है मेरी, एक पड़ोस में एक भाभी जी रहती हैं उनको, और दो तिलारी अभी हमारी आना बाकी हैं। तो इस तरह से मम्मी ने उन लोगों को कलाया बांधा, तिलक लगाया और सारे विधि विधान एक तरह से मान लीजिए कि अब शुरू हो ही गए हैं। तो मुझे तो बहुत है ना, सच बोल रही हूँ, ऐसे मिक्स्ड फीलिंग आ रही है। हैप्पी वाली तो बहुत ज़्यादा है, लेकिन जब मम्मी को ऐसे दुखी देखती हूँ तो थोड़ा अजीब सा भी लगता है, लेकिन ठीक है। हम सब, मम्मी ने बहुत वेट किया अपनी बेटी की शादी का तो फाइनली आई गई अब थोड़ा रोना तो आएगा ही अगर मैं जाऊँगी तो। मम्मी को ज़्यादा कुछ आता नहीं था तो पड़ोस में जितनी भी भाभियाँ, आंटियाँ आई हुई थी, उन सबने बता दिया, क्योंकि हमारे अभी और भी जो रिश्तेदार हैं वो आना बाकी हैं तो कल मेरी अम्मा आ जाएँगी, मेरी ताई जी आ जाएँगी तो फिर कोई दिक्कत नहीं है, फिर कोई ये प्रॉब्लम नहीं है कि कौन से पूछें, किससे क्या करें। इसके बाद मम्मी ने जो दतरा है इसकी पूजा शुरू की, इसमें दाल डलते हैं, ये छोटे छोटे से सूप मम्मी मामी जी से ले आई थी, सूप बोलते हैं आई थिंक इन्हें। इनमें है ना क्या कहते हैं दाल को रख के ऐसे अदला बदली करते हैं, तो मम्मी ने इन पे कलाया बांधा, साथिया बनाया, दो सूप लेकर आई थी मम्मी। ये जो हो रहा है इसे सीधा हाथ बोलते हैं, इसको कई जगह ब्याह हाथ, नाच हाथ और भी अलग अलग नामों से जाना जाता है। इसमें जो मूंग की दाल है इसे लेकर ऐसे एक तिलारी एक दूसरे को देती हैं। उसके बाद है ना ये जो दतरा रखा है, पहले क्या होता था ना कि ये काम प्रॉपरली किए जाते थे, पहले प्रॉपर दाल को दला जाता था, सारे काम होते थे क्योंकि उसी से मंगौड़ी पापड़ और जो भी बनने होते थे वो बनते थे। लेकिन आजकल क्या है, ये सिर्फ रीति रिवाजों में रह गया है क्योंकि ऑलरेडी सारे कामों के लिए या तो घर पे है ना मेड लगी हुई होती है या कुछ और होता है। तो ये सारे रीति रिवाज किए गए। बहुत अच्छा लग रहा था देखकर कि घर में चलो हमारे घर में पहली बार कोई फंक्शन है। मेरे दादा दादी तो हम बहुत छोटे थे तभी चले गए थे, उसके बाद कोई फंक्शन पड़ा ही नहीं घर पे, तो ये मेरे घर का पहला फंक्शन है। तो सभी बहुत खुश हैं, मम्मी भी बहुत एक्साइटेड है। आगे से आगे सारे गीत, ये वो ख्याल गाना, और फिर इसके बाद मम्मी ने भात भी गाए थे। तो मतलब बहुत ही मज़ा आ रहा है मेरे को तो देख के। I hope आप लोगों को भी बहुत अच्छा लग रहा होगा। बहुत सारे लोग कमेंट कर रहे हैं कि हमें ऐसा लग रहा है जैसे हमारे ही घर में शादी है, तो मुझे ऐसे कमेंट पढ़ के भी बहुत अच्छा लगता है। आप लोग व्लॉग्स को इतना सारा प्यार दे रहे हो, जैसे ही मैं व्लॉग अपडेट करती हूँ वैसे इतने प्यारे प्यारे कमेंट आते हैं। आप सुनिए मेरी मम्मी के गीत। आज वो जो तेल का फंक्शन काम था वो भी था, वो तेल गिराकर देहरी पर उसके बाद अंदर जाते हैं। उसके बाद मम्मी आज बड़ भातइयों को नौतने भी गई थी। शाम को मम्मी आकर थोड़े बहुत पापड़ बना रही थी और बाद में मेरी माँ ने मेरे को लगाई मेहंदी, क्योंकि आज मेरी लगन का फंक्शन है। कल उसका भी व्लॉग जल्दी अपडेट करूँगी। उम्मीद करूँगी आप लोगों को व्लॉग पसंद आया होगा। अच्छा लगे तो एक अच्छा सा कमेंट छोड़ दीजिएगा, मुझे बहुत अच्छा लगेगा कमेंट पढ़ के। बताइएगा ज़रूर कैसा लगा आपको ये व्लॉग और किस किस के यहाँ ऐसे रीति रिवाज होते हैं।